नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शांतनु और स्वागत है आप सभी को मेरे YouTube channel में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Sub Domain क्या होता है। अगर आप मेरे YouTube channel में नए हैं तो मैं आपको ये बता देता हूं कि डोमेन क्या होता है, डोमेन को कैसे परचेस करना चाहिए, वो कौन कौन से टिप्स है जो आपको डोमेन नेम परचेस से पहले ध्यान में रखना चाहिए। इन सारे टॉपिक्स में मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। आपने अगर नहीं देखा है तो मैं यही बोलूँगा कि मेरे चैनल में आप जाइए, सर्च करके उन सारे वीडियोज़ को एक बार अच्छे से देख लें। तो इस वीडियो का टॉपिक है subdomain. तो subdomain क्या होता है, क्या subdomain में कुछ अलग सा SEO benefit मिलता है या फिर लोग subdomain बनाते ही क्यों है, ये सारे चीज़ें मैं अपने लैपटॉप में एक लाइव एग्जाम्पल के जरिए आपको बताने वाला हूँ और एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाला है। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। 2019 के ब्लैक फ्राइडे में मैं एक subdomain पे एक्सपेरिमेंट भी किया हूँ, उसके ऊपर मैंने एक डिटेल case study भी लिखा हुआ है, उसके बारे में भी मैं इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ। तो चलिए बिना कोई देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक बार बात कर लेते हैं subdomain का डेफिनेशन क्या होता है। तो मैंने गूगल में वही सर्च मारा कि what is subdomain. आप देख सकते हैं a subdomain is an additional part of your main domain. Subdomains are created to organize and navigate to different sections of your website. तो इसका मतलब ये होता है कि subdomain जो आपका मेन जो डोमेन है, मेन जो आपका वेबसाइट है, उसका ही पार्ट होता है। मतलब आप मान लीजिए आपका एक abc.com है और उसमें आप कई तरीके का इन्फॉर्मेशन शेयर करते हो, तो आप डेफिनेटली उसी एक वेबसाइट में भी उसे शेयर करते हो या फिर अलग अलग subdomain में उसको शेयर कर सकते हो। तो इसका एक जो मतलब जो रियल टाइम एग्जांपल है वो मैं एक न्यूज़ साइट से आपको दिखा देता हूँ। जैसे ndtv.com एक न्यूज़ वेबसाइट है, आप सबको पता ही होगा। अब ndtv.com जो है वो हर तरीके का न्यूज़ आपको शेयर करता है। वो स्पोर्ट्स हो सकता है, मूवीज़ हो सकता है, टेक्नोलॉजी हो सकता है, फिर फूड हो सकता है, ऑटो, फिर हिंदी में हो सकता है। तो वो लोग क्या किए हैं, हर जो कैटेगरी उसके लिए उन लोगों ने एक subdomain क्रिएट किया हुआ है। आप देखिए उनका जो स्पोर्ट्स वाला जो सेक्शन है उसके लिए उन्होंने sports.ndtv.com ऐसा एक वेबसाइट या क्रिएट किया हुआ है। सेम हिंदी के लिए उन लोगों ने khabar.ndtv.com और मूवीज़ के लिए उन लोगों ने movies.ndtv.com। तो इससे क्या हो रहा है कि ये लोग जो कंटेंट मैनेजमेंट है उसको प्रॉपरली मैनेज करने के लिए इस तरीके के subdomains क्रिएट कर दिया है। वो लोग एक ही वेबसाइट में अलग अलग कैटेगरीज भी क्रिएट कर सकते थे, बट इस चीज़ को प्रॉपरली मैनेज करने के लिए अलग अलग सब डोमेन्स में ये क्रिएट कर दिया। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हाँ movies.ndtv.com ना करके अगर वो लोग मूवीज़ का एक अलग ही वेबसाइट बनाते तो क्या होता, तो उसमें भी सेम है, टेक्निकली वो भी सेम चीज़ होता, बट यहाँ पे फ़ायदा ये है कि ndtv.com जो ऑलरेडी एक एस्टेब्लिश्ड ब्रांड है, तो ये जो movies.ndtv.com जो भी यहाँ से न्यूज़ पढ़ेगा तो उसको पता चल जाएगा कि हाँ ये एक ट्रस्टेड ब्रांड का ही subdomain है। तो उससे उस जो रीडर है उसके मन में उसके लिए जो ट्रस्ट है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। वो जो ब्रांड का जो वैल्यू है वो subdomain को ऑटोमेटिकली मिल जाता है। आप शायद ये भी सोच सकते हो कि क्या वहाँ इसमें कुछ SEO benefit है? ndtv.com already एक अथॉरिटी डोमेन है, तो अगर movies.ndtv.com या फिर इस तरीके का सब डोमेन बना लेते हैं तो वो शायद जल्दी से जल्दी रैंक करेगा। प्रैक्टिकली ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि गूगल के नज़र में आप जब भी कोई subdomain बनाते हैं तो वो एक टोटली नया वेबसाइट बन जाता है। तो उसमें आपको टोटली नए वेबसाइट में आप जैसे काम करते हो उस हिसाब से आप उसमें कंटेंट लिखना, उसका SEO करना, वो सारा चीज़ आपको मतलब एकदम फ्रेश वेबसाइट के जैसे आपको करना पड़ेगा। एक चीज़ आप ये बोल सकते हो कि ये subdomain है ndtv.com का, तो डेफिनेटली ndtv.com का जो मेन डोमेन है उनके साथ ये subdomain ईजिली हर जगह में उन लोगों ने इंटरलिंक किया हुआ है, जिसके चलते इस subdomain का जो अथॉरिटी है बाकी दूसरे वेबसाइट के मतलब कंपैरिजन में काफ़ी जल्दी इंप्रूव हो जाएगा। तो ये एक बेनिफिट आप मान सकते हो। अब एज ए ब्लॉगर आपको subdomain क्रिएट करना चाहिए या फिर आपको फ्रेश वेबसाइट क्रिएट करना चाहिए, तो ये टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से ब्लॉगिंग को प्लान करते हैं, क्योंकि मैनेजमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से ये सेम ही है, ये सेम दो अलग अलग वेबसाइट है। ऐसा नहीं है कि मैं ndtv.com में मतलब लॉगिन करके मूवीज़ के लिए आप मतलब movies.ndtv.com के लिए मैं कोई पोस्ट लिख सकता हूँ। दोनों में अलग अलग लॉगिन है, दोनों में अलग अलग मेंटेनेंस है, वो टोटली दो डिफरेंट वेबसाइट के जैसा ही है। अब अगर मुझे पूछोगे तो मैं 2019 के ब्लैक फ्राइडे के टाइम में एक subdomain का एक्सपेरिमेंट किया था। तो ये है वो ब्लैक फ्राइडे वाला subdomain जो मैंने bloggingjoy.com के subdomain में क्रिएट किया था। तो उस टाइम मेरा प्लान यह था कि मुझे ब्लैक फ्राइडे का एक अलग एक्सपेरिमेंट करना था। तो शुरुआत में मैंने सोचा कि एक नया डोमेन बनाया जाए, फिर बट बाद में मैंने सोचा कि ठीक है डोमेन बनाने से अच्छा है मैं ब्लैक फ्राइडे मतलब एक subdomain में ब्लैक फ्राइडे ट्राई करूँ, इससे मुझे ये पता चल जाएगा कि ब्लैक subdomain किस तरीके से काम करता है तो और ये किस तरीके से फ़ायदेमंद होगा। तो ये मेरे लिए फ़ायदेमंद इसलिए हुआ क्योंकि मेरा जो मेन डोमेन है bloggingjoy.com वो प्योरली ब्लॉगिंग और वर्डप्रेस रिलेटेड है, और मैं इस subdomain में सारा का सारा जितना भी ब्लैक फ्राइडे का डील्स और या प्रोडक्ट्स शेयर किया हूँ वो सब रिलेटेड टू मेरा ब्लॉग का एकदम परफेक्ट निश से पूरा परफेक्ट सेम निश में है। तो इसका मुझे बेनिफिट मिला, मैंने आराम से वो इंटरनल लिंकिंग का फ़ायदा उठाया और ये बेनिफिट अब मुझे मिला। हाँ डेफिनेटली मैं एक नया वेबसाइट बना के भी वो कर सकता था, बट मैं बस मुझे मेरा जो एक डाउट था कि subdomain काम करता है किस तरीके से, तो उस डाउट को फुलफिल करने के लिए मैंने subdomain का एक्सपेरिमेंट किया। तो यहाँ पे इस ब्लैक फ्राइडे का एक डिटेल case study भी मैंने यहाँ पे शेयर किया हुआ है। तो यहाँ पे इस ब्लैक फ्राइडे रिलेटेड जो सब, तो यहाँ पे subdomain पे जो मैंने ब्लैक फ्राइडे ब्लॉगिंग किया था तो उसका एक डिटेल case study मैं अपने ब्लॉग में भी शेयर किया हूँ, तो आप उस case study को पढ़ सकते हैं, कैसे कैसे मैंने प्लान किया था, कैसे कैसे उस प्लान को एग्जीक्यूट किया था, उसके बारे में सारा डिटेल्स मैंने उस आर्टिकल में लिख कर रखा हूँ। इस आर्टिकल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से उस आर्टिकल को खोल के पढ़ सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ subdomain के रिलेटेड आपका जो भी डाउट था, कन्फ्यूजन था, मैं इस वीडियो में अच्छे से बता पाया हूँ। आपको अगर subdomain के रिलेटेड कोई भी डाउट है या क्वेश्चन है, आप कमेंट में आपका क्वेश्चन लिखिए, मैं उसमें आंसर ज़रूर करूँगा और आपकी मदद करूँगा।
मैं अपने यूट्यूब चैनल में ब्लॉगिंग से रिलेटेड काफ़ी सारी यूज़फुल वीडियोज़ रेगुलरली अपलोड करता रहता हूँ। आप अगर मेरे चैनल में नए हैं तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.